ओल्ड पेंशन यानी कि पुरानी पेंशन लागू हुई तो 10 साल बाद देश को कंगाल कर देगी। नमस्कार साथियों, नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, पुरानी पेंशन बहाली पर बहुत बड़ी खबर है। देश के जाने माने अर्थशास्त्री ने कहा है, उनका बड़ा बयान है, ओल्ड पेंशन स्कीम 10 साल बाद देश को कंगाल कर देगी, पुरानी पेंशन रेवड़ी व बेतुकी है। यानी कि ये बयान आप सभी समझ गए होंगे, जो देश के जाने माने अर्थशास्त्री हैं और पूर्व नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं मोंटेक सिंह आहलूवालिया। यह मनमोहन सिंह में सरकार थी तब उस समय ये उपाध्यक्ष नीति आयोग के। आइए उनका पूरा बयान जान लेते हैं, उन्होंने क्या कहा। ओल्ड पेंशन स्कीम यानी कि पुरानी पेंशन बहाली हुई तो 10 साल बाद देश को कंगाल कर देगी। जाने माने अर्थशास्त्री मोंटेक सिंह आहलूवालिया ने ऐसे समय पर यह बयान दिया है जब राजस्थान समेत कई राज्य इसे लागू करने की कवायद में जुटे हुए हैं। ओल्ड पेंशन स्कीम यानी कि ओपीएस कई राज्यों में चुनावी मुद्दा बनी हुई है। राजस्थान व छत्तीसगढ़ सरकार इसे लागू करने की कवायद में लगी हुई है। हिमाचल में नवनिर्वाचित सरकार भी ओपीएस लागू करने की घोषणा कर चुकी है। आहलूवालिया पहले भी ओल्ड पेंशन स्कीम की आलोचना कर चुके हैं और इसे सबसे बड़ी रेवड़ी और बेतुकी कवायद बता चुके हैं। विभिन्न राज्यों में इस समय न्यू पेंशन स्कीम यानी कि एनपीएस को हटाकर इसकी जगह ओल्ड पेंशन स्कीम यानी कि ओपीएस लागू करने की कवायद चल रही है। वोट बैंक की राजनीति के चलते इसके दुष्प्रभाव का विश्लेषण किए बगैर राजस्थान व हिमाचल सहित कई राज्यों ने ओपीएस लागू करने की घोषणा कर दी है। इस मामले पर पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के वित्तीय सलाहकार रहे मोंटेक सिंह आहलूवालिया ने कहा का कहना है कि जो लोग इसे आगे बढ़ा रहे हैं उसका नतीजा ये होगा कि 10 साल बाद वित्तीय कंगाली आएगी। मेरा मानना है कि ये कदम बेतुका है और वित्तीय कंगाली का कारण बन सकता है।